हेलो बच्चों, मैं हूं मोनिका यादव और आज मैं आपसे बात करने वाली हूं ट्वेल्थ क्लास के जीव विज्ञान विषय के दूसरे चैप्टर पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन का पांचवा भाग, जिसमें हम पढ़ेंगे बहिःप्रजनन युक्तियों के बारे में। ठीक है बच्चों, आओ शुरू करते हैं। देखो बच्चों, बहिःप्रजनन युक्तियाँ क्या होती हैं, शुरू करते हैं। अधिकतर पुष्पीय पादप उभयलिंगी पुष्पों एवं परागकणों को उत्पन्न करते हैं। बच्चों, उभयलिंगी पुष्प का क्या मतलब हुआ बताओ तो? जो उभयलिंगी पुष्प होते हैं उसमें नर और मादा दोनों पुष्प एक ही पुष्प में होते हैं। ठीक है ना बच्चों, तो ये क्या बताया जा रहा है कि अधिकतर पुष्पीय पादप क्या होते हैं, उभयलिंगी पुष्प एवं परागकणों को उत्पन्न करते हैं, जो क्या करते हैं बच्चों, जो बहुत हद तक उसी पुष्प के वर्तिकाग्र के संपर्क में आते हैं। क्या बताया जा रहा है कि उभयलिंगी पुष्प है, मतलब कि उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर जो मादा जनन अंग है कौन कौन से, जैसे कि अंडाशय है, वर्तिका, वर्तिकाग्र, ठीक है ना बच्चों, और जो क्या बताया जा रहा है परागकण, ठीक है ना, जो पुकेसर भी कहाँ बनेंगे, जो जायांग है और जो पुकेसर है वो कहाँ होंगे बच्चों, एक ही पुष्प में होंगे। ठीक है ना, तो क्या बताया जा रहा है, जो परागकण है वो क्या करेंगे बच्चों, जो परागकण उत्पन्न होंगे परागकोश के अंदर, वो किसके संपर्क में रहेंगे बच्चों, जहां तक होता है वर्तिकाग्र के संपर्क में, उसी पुष्प की वर्तिकाग्र के संपर्क में रहते हैं। ठीक है बच्चों, फिर आगे बात आती है, निरंतर स्वपरागण के फलस्वरूप प्रजनन में अंतः प्रजनन अवमनन होता है। ठीक है, ये क्या बताया जा रहा है कि निरंतर क्या होता रहता है, स्वपरागण होता है। ठीक है ना, जिससे क्या बताया जा रहा है कि जो प्रजनन है उसमें अंतः प्रजनन क्या होता है, का ह्रास होता है, कि कमी होती है, अवमनन होता है। ठीक है बच्चों, फिर क्या बताया जा रहा है, पुष्पीय पादपों ने बहुत सारे ऐसे साधन या उपाय विकसित कर लिए हैं। क्या बताया जा रहा है कि जो पुष्पीय पौधे होते हैं, जो पुष्पीय पादप होते हैं, वो क्या करते हैं कि उन्होंने ऐसे साधन, बहुत सारे ऐसे साधन विकसित कर लिए हैं या फिर ऐसे उपाय विकसित कर लिए हैं जिससे क्या हो सके बच्चों, जो स्वपरागण है को क्या करता हो, हतोत्साहित एवं और जो परपरागण है उसको क्या करता हो, प्रोत्साहित करता हो। क्या बताया जा रहा है कि जो पुष्पी पादप होते हैं उन्होंने ऐसे उपाय विकसित कर लिए हैं जो क्या करते हैं, जो स्वपरागण की जो प्रक्रिया होती है ना बच्चों, उसको तो क्या करते हैं, उसको हतोत्साहित करते हैं, मतलब उसको कम करने की कोशिश करते हैं, और किसको बढ़ाने की कोशिश करते हैं, परपरागण को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो परपरागण को क्या करते हैं बच्चों, प्रोत्साहित करते हैं। ठीक है, फिर बात आती है, कुछ प्रजातियों में पराग अवमुक्ति एवं वर्तिकाग्र ग्राहिता समकालिक नहीं होते। क्या बताया जा रहा है कि वो जो उपाय है ना, कि क्या उपाय कर लेते हैं ये जो पुष्पी पादप हैं, ये स्वपरागण को रोकने के लिए क्या बता रहे हैं कि कुछ साधन या उपाय विकसित कर लेते हैं, तो उन्हीं की बात हो रही है बच्चों। क्या बताया जा रहा है कि जो कुछ प्रजातियां होती हैं उनमें क्या बताया जा रहा है कि जो पराग है, परागकण की बात हो रही है पराग को लेके, ठीक है ना, जो पराग है वो जब किससे निकलता है, परागकोश से मुक्त होता है ना बच्चों, तो क्या बताया जा रहा है, तो जो वर्तिकाग्र है और वो जो क्या करेगी, परागकण को ग्रहण करेगी, है ना, तो उनका क्या है, वो समकालिक नहीं होते हैं। और हमने क्या पढ़ा है कि परागकण और वर्तिकाग्र जब दोनों मिले तो उनका टाइम क्या होना चाहिए, जब वर्तिकाग्र परिपक्व हो और जब परागकण स्फुटित हो, ठीक है ना, तब क्या होना चाहिए, दोनों एक ही टाइम पे होने चाहिए, तभी है क्या होगा, निषेचन की प्रक्रिया होगी, ठीक है बच्चों। तो क्या बताया जा रहा है कि वो समकालिक नहीं होते हैं, समकालिक नहीं होते हैं तो अपने आप क्या नहीं होगा, स्वपरागण की क्रिया तो अपने आप ही नहीं हो पाएगी, ठीक है ना बच्चों। और क्या बताया जा रहा है, वर्तिकाग्र के तैयार होते ही, वर्तिकाग्र के तैयार होने से पहले ही पराग अवमुक्त कर दिए जाते हैं। क्या बताया जा रहा है कि एक उभयलिंगी पुष्प है, ठीक है ना, और उसमें क्या बताया जा रहा है कि जो वर्तिकाग्र है, जो वर्तिकाग्र है बच्चों, वो क्या नहीं हुई है, अभी परिपक्व नहीं हुई है, लेकिन क्या बताया जा रहा है कि जो पराग है वो पहले ही क्या कर दिए जाते हैं, मुक्त कर दिए जाते हैं बच्चों, ठीक है ना। वर्तिकाग्र अभी क्या नहीं हुई, परिपक्व नहीं हुई, ठीक है ना, और जो पराग है, परागकण है, वो क्या होते हैं, परागकोश से मुक्त हो जाते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, दोनों एक टाइम पे क्या नहीं हुए, परिपक्व नहीं हुए, इसलिए क्या नहीं होगा, इसमें स्वयं परागण की क्रिया नहीं होगी। किसको बढ़ावा मिल रहा है बच्चों, पर परागण को बढ़ावा मिल रहा है, पर परागण को प्रोत्साहन मिल रहा है, ठीक है बच्चों। और देखो, फिर परागों के झड़ने से काफी पहले ही वर्तिकाग्र ग्राही बन जाता है। क्या बताया जा रहा है कि दूसरी दूसरी बात क्या हो सकती है कि ये जो पराग है वो झड़ने से पहले, मतलब कि परागकोश से निकलने से पहले ही क्या हो जाता है, ये जो वर्तिकाग्र है वो क्या बन जाती है बच्चों, ग्राही बन जाती है, मतलब कि वर्तिकाग्र है वो क्या होगी, पराग से पहले विकसित हो जाएगी, ठीक है बच्चों। वर्तिकाग्र पहले विकसित हो जाएगी, फिर भी टाइमिंग इनकी गड़बड़ हो गई ना कि पराग है वो तो बाद में झड़ रहे हैं, ठीक है ना, और जो वर्तिकाग्र है वो पहले परिपक्व हो रहा है, ठीक है। तो इसमें भी क्या होगा, फिर स्वपरागण की जो क्रिया है वो नहीं हो पाएगी बच्चों। इसमें भी किसको बढ़ावा मिल रहा है, इसमें भी परपरागण को बढ़ावा मिल रहा है, ठीक है बच्चों। फिर देखो, कुछ प्रजातियों में परागकोश एवं वर्तिकाग्र भिन्न स्थानों पर अवस्थित होते हैं। क्या बताया जा रहा है कि कुछ प्रजातियां कैसी होती हैं, ऐसी होती हैं जिनमें जो परागकोश होते हैं, परागकोश में क्या बनते हैं, परागकण बनते हैं बच्चों, ठीक है ना। और जो वर्तिकाग्र होते हैं वो क्या होते हैं बच्चों, वो भिन्न भिन्न स्थानों पर उपस्थित होते हैं, भिन्न भिन्न स्थानों पर स्थित होते हैं, पास पास नहीं होते हैं, जिससे भी क्या होता है, जिससे भी पर परागण को बढ़ावा मिलता है, ठीक है बच्चों। उसके बाद देखो, जिससे उसी पादप में पराग वर्तिकाग्र के संपर्क में नहीं आ पाते हैं। वही बात हो रही है बच्चों कि क्या होता है कि उसी पुष्प में है दोनों, ठीक है ना। क्या बताया जा रहा है कि जो उसी पुष्प के जो पादप में जो पराग है वो क्या हो गई, उसकी वर्तिकाग्र के संपर्क में ही नहीं आ पाएगा। क्यों नहीं आ पाएगा, क्योंकि वो भिन्न भिन्न स्थानों पर उपस्थित है, ठीक है बच्चों। फिर क्या बताया जा रहा है, दोनों ही युक्तियां स्वयुग्मन को रोकती हैं। स्वयुग्मन क्या पढ़ा था अपन ने, बताओ स्वयुग्मन क्या होता है, पढ़ लिया है ना इससे पहले हमने। देखो बच्चों कि जो परागकण है वो उसी पुष्प पे की जो वर्तिका है उसके ऊपर ही जाके गिरते हैं, तो वो क्या होता है, स्वयुग्मन। क्या बताया कि एक पुष्प है, ठीक है, ये पुष्प है, ठीक है, अब इस पे क्या है, इसी पे क्या लगे हुए हैं बच्चों, परागकोश है, ठीक है। अब उसमें क्या है, पुकेसर है, और इसी पुष्प पे क्या है, वर्तिकाग्र है, ठीक है। तो इस पुष्प का है वो इसी पुष्प पे गिरेगा, किसी दूसरे पुष्प पे जाके नहीं गिरेगा, ठीक है ना। मतलब ये हुआ कि जो परागकण है उसी पुष्प की वर्तिकाग्र पर पहुंचता है, तो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है स्वयुग्मन, ठीक है बच्चों। और उसके बाद में अपने क्या पढ़ा था, सजात पुष्प में क्या पढ़ा था कि पौधा तो एक ही है, ये एक पौधे पे लगा हुआ है, ठीक है, और इसके ऊपर ये दूसरा फूल लगा हुआ है, ठीक है बच्चों। तो इसका जो परागकण है वो इस पौधे की वर्तिकाग्र पर आता है, तो ये क्या कहलाता है, वो कहलाता है बच्चों सजात पुष्पी परागकण, ठीक है। तो यहाँ पे स्वयुग्मन की बात हो रही है कि क्या होता है कि ये, ये जो क्रियाएं हैं ये किसको रोकती हैं बच्चों, स्वयुग्मन को रोकती हैं। मतलब कि या तो पराग पहले परिपक्व हो जाता है, वर्तिका बाद में होती है, ठीक है ना, वर्तिकाग्र बाद में होता है। तो ये जो युक्तियां हैं ये क्या करती हैं बच्चों, स्वयुग्मन की क्रिया को रोकते हैं, ठीक है। और क्या बताया है, अंतः प्रजनन रोकने का तीसरा साधन स्व असामंजस्य है, ठीक है। तीसरा साधन क्या बताया जा रहा है कि स्व असामंजस्य है। देखो कैसे, यह एक वंशानुगत प्रक्रम तथा स्वपरागण को रोकने का उपाय है। ये क्या बताया जा रहा है कि ये एक वंशानुगत प्रक्रम है, ओ मतलब वंशानुगत प्रक्रम मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाला प्रक्रम, ठीक है बच्चों, और स्वपरागण को रोकने का उपाय है, ठीक है। उसी पुष्प या उसी पादप के अन्य पुष्प से जहां बीजांड के निषेचन को पराग अंकुरण या फिर स्त्रीकेसर में पराग नलिका वृद्धि को रोका जाता है। क्या बताया जा रहा है कि इसमें क्या होता है कि उसी पुष्प पे या फिर उसी पादप के किसी अन्य पुष्प पे, ठीक है ना, जहां बीजांड के निषेचन को क्या कर रहा है बच्चों, जो पराग है वो अंकुरण या फिर स्त्रीकेसर में क्या है, पराग नलिका की वृद्धि को रोकता है, ठीक है बच्चों। ये कौन सा उपाय है, ये तीसरा उपाय है, ठीक है बच्चों। अब स्वपरागण को रोकने के लिए एक अन्य एक अन्य साधन है एक लिंगी पुष्पों का उत्पादन। क्या बताया जा रहा है कि जो स्वपरागण है इसको रोकने के लिए क्या बताया जा रहा है बच्चों कि एक और विधि होती है, वो क्या होती है, एक लिंगी पुष्प, ठीक है ना। इसमें क्या होता है कि एक जो पुष्प है उसमें क्या वो नर पुष्प है, ठीक है बच्चों। उस पौधे पे सिर्फ क्या लगेंगे, नर पुष्प लगेंगे, ठीक है। उसी जाति का दूसरा पौधा होगा जिसमें क्या लगेंगे, मादा, मादा पुष्प लगेंगे, ठीक है बच्चों। फिर आगे देखो, अगर एक ही पौधे पर नर एवं मादा दोनों ही पुष्प उपलब्ध हो, जैसे कि अरंड, मक्का, इसे क्या बोलेंगे बच्चों, उभयलिंगाश्री। क्या कहा जाता है कि मतलब कि एक ही पौधा है और जिसपे क्या हो, जो नर और मादा दोनों पुष्प एक ही पौधे पे लगे हुए हों, तो वो पुष्प क्या कहलाते हैं बच्चों, वो पुष्प कहलाते हैं उभयलिंगाश्री पुष्प, ठीक है ना बच्चों।
और ये क्या बताया जा रहा है कि एक ही पौधे पर अगर नर और मादा दोनों पुष्प उपलब्ध है, उदाहरण किसका दिया है, अरंड और मक्का का, ठीक है ना, तो यह स्वपरागण को रोकता है, ना कि सजात पुष्पी परागण को। क्या बताया जा रहा है कि ये किसको रोकता है, ये स्वपरागण को रोकता है, ना कि सजात पुष्पी परागण को। अब बताओ स्वपरागण में क्या कि एक पुष्प है और उसी पुष्प की वर्तिकाग्र पर पहुंचता है अगर परागण, तो उसको रोकता है, ठीक है। सजात पुष्पी में क्या हो गया, सजात पुष्पी में क्या होगा कि एक पौधा है, ठीक है, और उस पे दो फूल लगे हुए हैं, तो जो पहला फूल है उसका जो परागण है वो दूसरे फूल पे, मतलब उसी पौधे के दूसरे फूल के वर्तिकाग्र पर जाकर क्या कर सकता है बच्चों, निषेचन कर सकता है, ठीक है ना। तो ये किसको रोकता है, ये सजात पुष्पी परागण को नहीं रोकता है, बल्कि किसको रोकता है, ये स्वपरागण को रोकता है, ठीक है बच्चों। फिर देखो अन्य बहुत सारी प्रजातियां जैसे पपीता में नर एवं मादा पुष्प भिन्न भिन्न पादपों पर होते हैं। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि कौन कौन सी पपीता का उदाहरण लिया है, यहाँ पे पपीता का क्या बताया जा रहा है कि नर एवं मादा पुष्प क्या है वो भिन्न भिन्न पादपों पर होते हैं। क्या बताया जा रहा है, नर और मादा पुष्प क्या होते हैं, भिन्न भिन्न पादपों पे होते हैं बच्चों। अर्थात प्रत्येक पादप या, या तो मादा या नर है, ठीक है ना। इसे क्या कहा जाएगा, एक लिंगाश्री पादप, ठीक है ना। एक लिंगाश्री क्या होते हैं कि एक पौधा है जिसपे क्या लगे हुए हैं, नर पुष्प लगे हुए हैं, और दूसरा पौधा है उसी जाति का जिसपे क्या लगे हुए हैं बच्चों, मादा पुष्प लगे हुए हैं, ठीक है। फिर देखो यह परिस्थिति स्वपरागण तथा सजात पुष्पी परागण दोनों को ही अवरोधित करती है। क्या बताया जा रहा है कि ऐसा पौधा, एक लिंगाश्री पौधा होता है, वो क्या बताया जा रहा है कि किसको रोकता है, ये स्वपरागण को भी रोकता है, ठीक है ना। स्वपरागण होगा कैसे भाई, एक पौधा है वो जो नर पौधा है, ठीक है, और उस पे तो मादा फूल है वो लगा हुआ ही नहीं है, मादा पुष्प है ही नहीं उस पे, तो स्वपरागण होगा ही कैसे, हो ही नहीं सकता है, ठीक है ना। और क्या बताया जा रहा है कि उस फूल में भी नहीं है और उस वो जो पौधा है उसका जो दूसरा पुष्प है वो भी क्या होगा, वो भी नर पुष्प ही होगा, ठीक है। तो सजात पुष्पी जो परागण है वो भी नहीं हो पाएगा इसमें, ठीक है ना। ये तो स्थिति नहीं बनती है परागण की जिसमें क्या हो जाए, स्वपरागण हो जाए या फिर सजात पुष्पी परागण हो जाए, ठीक है बच्चों, समझ आया। फिर देखो पराग स्त्री केशर संकर्षण, क्या बताया जा रहा है कि जो पराग स्त्री संकर्षण क्या होता है, मतलब कि जो पराग है और वो स्त्री केशर है, ठीक है ना, उनका पारस्परिक क्रिया कैसे होती है वो बताई जाएगी बच्चों इसमें, ठीक है। चलो देखते हैं। पराग बिल्कुल सही प्रकार के परागकणों का स्थानांतरण सुनिश्चित नहीं करता है। क्या बताया जा रहा है कि जो परागण है उसमें ये जरूरी नहीं है कि जो परागकण है वो क्या हो बच्चों, जिन परागकणों का स्थानांतरण हुआ है वो क्या हो, बिल्कुल सही हो, उसी जाति के हो, उसी प्रजाति के हो, ठीक है ना बच्चों, ये वो सुनिश्चित नहीं करता है। फिर देखो गलत प्रकार के पराग भी उसी वर्तिकाग्र पर आ पड़ते हैं। कई बार क्या होता है कि किसी और जाति का पौधा है और उसके परागण क्या है, किसी और दूसरी जाति के पौधे पर जाके वर्तिकाग्र पर जाके लग जाते हैं, ठीक है, ऐसा भी होता है कई बार। फिर क्या होता है, स्त्री केसर में यह क्षमता होती है, क्या बताया जा रहा है कि जो स्त्री केसर होता है ना, जो जायांग का भाग होता है बच्चों, जायांग होता है, ठीक है ना, मादा जननांग जायांग, ठीक है ना, तो जो स्त्री केसर में यह क्षमता होती है, क्या क्षमता होती है कि वह पराग को पहचान सके। वो क्या होता है, इस स्त्री केसर क्या करती है बच्चों, अपनी जाति के पराग को पहचान लेती है, ठीक है ना, और वह उसी वर्ग के सही प्रकार का पराग है या फिर गलत प्रकार का है, ठीक है ना। क्या बताया जा रहा है कि जो पराग है वो स्त्री केसर पे आया है, ठीक है ना, तो वो पहचान लेती है कि वो उसकी जाति का है या फिर किसी और जाति का है, ठीक है ना, मतलब जो पराग आया है वह योग्य है या फिर अयोग्य है, ठीक है बच्चों। फिर देखो, यदि पराग सही प्रकार का होता है तो स्त्री केसर उसे स्वीकार कर लेता है तथा परागण पश्च घटना के लिए प्रोत्साहित करता है जो निषेचन की ओर बढ़ता है। क्या बताया जा रहा है कि अगर जो पराग कहाँ पहुंचा है, स्त्री केसर पे पहुंचा है बच्चों, तो अगर वो सही प्रकार का है, उसी जाति का है, ठीक है ना, तो क्या बताया जा रहा है कि जो स्त्री केसर है वो क्या कर लेती है, उसको स्वीकार कर लेती है। और फिर क्या होगा, जो उसके बाद की जो घटनाएं हैं, निषेचन पश्चात की जो घटनाएं हैं, उसको क्या करती है, वो प्रोत्साहित करती है, ठीक है बच्चों। उसके बाद देख तो यदि पराग गलत प्रकार का होता है तो क्या होता है बच्चों, तो स्त्री केसर वर्तिकाग्र पर पराग अंकुरण या वर्तिका में पराग नलिका वृद्धि रोककर पराग को अस्वीकार कर देती है। क्या बताया जा रहा है कि अगर जो परागकण है वो कहाँ पहुंचा है, स्त्री केसर पे पहुंचा है, तो स्त्री केसर उसने पहचान लिया कि ये अपनी जाति का नहीं है, तो क्या करती है, वो जो परागकण है ना, वो जो पराग है उसका अंकुरण वो रोक देती है, ठीक है ना, और वो उसका अंकुरण रोक देगी तो क्या नहीं बनेगी, पराग नलिका भी नहीं बनेगी, ठीक है ना बच्चों, और वर्तिका में पराग नलिका की जो वृद्धि है उसको रोक देती है, ठीक है। इस पे हमने दो चीजें पढ़ी हैं, क्या पढ़ी है कि अगर परागकण है वो कहाँ पहुंचा, स्त्री केसर पे पहुंचा, ठीक है, अगर वो उसी जाति का है, योग्य परागकण है, तो क्या होगा, आगे की जो निषेचन पश्चात की जो घटनाएं हैं वो होंगी, ठीक है, और अगर वो किसी दूसरी जाति का है, मतलब कि अयोग्य परागकण है, तो क्या होगा बच्चों, तो वो क्या करेगी, उस परागकण का क्या करेगी, उसको अंकुरित नहीं होने देगी और उसमें पराग नलिका नहीं बनने देती, ठीक है बच्चों, उसको अस्वीकार कर देती है। चलो फिर आगे देखते हैं। एक स्त्री केसर द्वारा पराग के पहचानने की क्षमता उसकी स्वीकृति या अस्वीकृति द्वारा अनुपालित होती है, ठीक है, जो परागकणों एवं स्त्री केसर के बीच निरंतर संवाद का परिणाम है। क्या बताया जा रहा है बच्चों कि जो एक स्त्री केसर होता है ना, उसके द्वारा पराग को पहचानने की जो क्षमता होती है और उसकी जो स्वीकृति मिलती है, या फिर अगर वो योग्य नहीं है तो उसको क्या मिलता है, अस्वीकृति मिलती है, वो अनुपालित करती है, ठीक है ना। और परागकणों एवं स्त्री केसर के बीच में क्या रहता है बच्चों, निरंतर संवाद होता रहता है, ठीक है बच्चों। ये किसका परिणाम है? जो स्त्रीकेसर और परागकण है उसके बीच में जो संवाद होता है उसी का परिणाम है, ठीक है बच्चों। उसके बाद देखो, इस संवाद की मध्यस्थता स्त्रीकेसर तथा पराग के रासायनिक घटकों के संकर्षण द्वारा होता है, ठीक है ना। ये क्या बताया जा रहा है कि इसकी मध्यस्थता कौन करता है भाई? तो जो स्त्रीकेसर तथा पराग है, स्त्रीकेसर और जो परागकण है वो क्या होंगे, उनके बीच में जो रासायनिक घटक होते हैं ना बच्चों, वो क्या करते हैं, वो इनके बीच मध्यस्थता का काम करते हैं, ठीक है। फिर आगे देखो, अभी हाल ही में कुछ वनस्पति विज्ञानियों ने स्त्रीकेसर एवं पराग के घटकों को पहचाना है। क्या बताया जा रहा है कि कुछ क्या है, वनस्पति विज्ञानी हैं जिन्होंने क्या किया है, स्त्रीकेसर और जो परागकण है उसके रासायनिक घटकों को क्या किया है बच्चों, पहचाना है तथा उनके बीच संकर्षण या फिर परस्पर क्रिया को स्वीकृति या अस्वीकृति की अनुपालना को जाना है, ठीक है ना। क्या बताया जा रहा है कि उन्होंने उन रासायनिक घटकों का पता लगाया है और क्या पता चला है कि जो उन जो परस्पर क्रिया होती है किसके बीच में, परागकण और जो वर्तिकाग्र होती है, ठीक है ना, जो स्त्रीकेसर होता है या फिर और परागकण होता है, उनके बीच में जो परस्पर क्रिया होती है, ठीक है ना, उसमें कैसे स्वीकृति मिलती है उसको और कैसे अस्वीकृति मिलती है, ठीक है, उसको जाना है, ठीक है बच्चों। फिर देखो, सुयोग्य पराग के अनुपालन में क्या होगा, अगर वो सुयोग्य परागण क्या मतलब हो गया कि मतलब जो वर्तिकाग्र पर जो परागकण पहुंचा है वो क्या है, उसी जाति का है, ठीक है बच्चों। फिर परागकण वर्तिकाग्र पर जनित होते हैं ताकि एक जनन छिद्र में माध्यम से एक पराग नलिका उत्पन्न होती हो, ठीक है। क्या बताया जा रहा है कि अगर सुयोग्य परागकण है, ठीक है ना, जो सुयोग्य परागण हो गया तो फिर क्या होगा, उसके अनुपालन में जो परागकण है वो वर्तिकाग्र पर क्या होंगे बच्चों, अंकुरित होंगे, ठीक है, जनित होते हैं। फिर क्या होगा, एक जनन छिद्र के माध्यम से एक पराग नलिका उत्पन्न करता है, ठीक है ना। जो परागकण है वो किसके माध्यम से, जनन छिद्र के माध्यम से किसको बच्चों, पराग नलिका को उत्पन्न करता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है देखो, पराग नलिका वर्तिकाग्र तथा वर्तिका के ऊतकों के माध्यम से वृद्धि करती है और अंडाशय तक पहुंचती है। क्या बताया जा रहा है कि जो पराग नलिका है वो क्या करती है, वर्तिकाग्र तथा वर्तिका के ऊतकों के माध्यम से वृद्धि करती है, ठीक है ना। जो स्त्रीकेसर का भाग होता है ऊपर का वर्तिकाग्र, ठीक है, और नीचे की जो उसके वर्तिकाग्र के नीचे का जो पतला हिस्सा होता है वो क्या कहलाता है, वर्तिका, ठीक है ना। तो उनके जो ऊतक होते हैं ना वो वृद्धि करने में सहायता करते हैं किसकी, पराग नलिका की वृद्धि करने में, ठीक है बच्चों। और क्या बताया जा रहा है, और वो जो पराग नलिका है वो कहाँ तक पहुंचती है, फिर अंडाशय तक पहुंचती है, ठीक है। देखो डायग्राम में देखते हैं, देखो बच्चों पहले क्या होगा, इसके ऊपर, इसके ऊपर आएंगे ये जो है, ये संरचनाएं हैं, ये है पराग, पराग या फिर परागकण, ठीक है। अब ये है वर्तिका, ठीक है ना, ये वाला हिस्सा है वर्तिका और ऊपर का जो हिस्सा कहलाता है वो क्या कहलाता है, वर्तिकाग्र, ठीक है बच्चों। और नीचे की तरफ ये क्या है बच्चों, अंडाशय, ठीक है। ये स्त्री केसर की संरचना है, डायग्राम है। तो देखो बच्चों, ऊपर है वर्तिकाग्र। अब वर्तिकाग्र में क्या क्षमता होती है कि वो ये पहचान लेती है कि ये जो परागकण आया है वो उसकी जाति का है कि नहीं है, ठीक है। और इसने पहचान लिया है कि ये इसी की जाति का है, तो क्या होगा कि ये जो परागकण है ये क्या करेगा, जो वर्तिका और वर्तिकाग्र है, ठीक है ना बच्चों, उनके जो क्या है उत्तक है उनसे क्या करेगा, वृद्धि करेगा और ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, जनित या फिर अंकुरित हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अंकुरित होके क्या बनाएगा, अंकुरित होके बच्चों ये बनाने लग जाएगा क्या, परागनलिका। ये जो आप देख रहे हैं ये कहलाती है क्या बच्चों, परागनली कहलाती है, ठीक है ना। जो परागकण है वो अंकुरित होकर क्या बनाता है, परागनलिका बनाता है, ठीक है बच्चों। फिर क्या बताया जा रहा है, ये नीचे की तरफ कहाँ जा रहा है बच्चों, ये अंडाशय में जा रहा है, ठीक है ना। क्या बताया गया था यहाँ पे कि वो कहाँ, परागनलिका कहाँ पहुंचती है, अंडाशय तक पहुंचती है, ठीक है बच्चों। तो ये नीचे क्या है, अंडाशय, ठीक है ना, तो यहाँ पहुंचती है वो, ठीक है। इसके नीचे ये जो सहायक कोशिकाएं हैं इनके बारे में हमने पहले पढ़ लिया था। और उसके साथ ही नीचे की जो तीन कोशिकाएं होती हैं उनमें क्या होती हैं, दो तो सहायक कोशिकाएं होती हैं और एक क्या होती है बच्चों, अंड कोशिकाएं होती है, ठीक है ना। और इसके बीच में जो कोशिकाएं होती हैं वो क्या कहलाते हैं बच्चों, ध्रुवीय केंद्रक कहलाते हैं, ठीक है। तो चलो फिर आगे देखते हैं क्या होता है। कुछ पादपों में परागकण दो कोशिकीय स्थिति में, एक तो कायिक कोशिका और दूसरी जनन कोशिका झड़ते हैं, ठीक है ना। देखो बच्चों ये जो डायग्राम है इनमें क्या दिखाया गया है कि ये परागकण है, ठीक है, और ये क्या हो रहे हैं बच्चों, ये अंकुरित होते हुए परागकण है, ठीक है, ये परागकण है और इनमें क्या बन गई है, पराग नलिका, ठीक है ना, ये अंकुरित होते हुए पराग कणों का डायग्राम है, ठीक है बच्चों। और यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि जो कुछ पादप होते हैं उनमें जो परागकण होते हैं ना वो दो कोशिकीय स्थिति में होते हैं, ठीक है ना। जो पहली कोशिका होती है वो क्या होती है बच्चों, कायिक कोशिका कहलाती है, और जो दूसरी कोशिका होती है वो क्या कहलाती है बच्चों, जनन कोशिका, ठीक है ना। तो वो दो कोशिकीय स्थिति में झड़ते हैं, ठीक है बच्चों। फिर पादपों में जनन कोशिका विभाजित होती है और वर्तिकाग्र में पराग नलिका की वृद्धि के दौरान दो नर युग्मकों की रचना करती है। अगर पराग में कितने हैं बच्चों, दो कोशिकीय है, जो पराग झड़ा है वो क्या है, दो कोशिकीय है, तो उसमें जो जनन कोशिका है वो क्या करेगी बच्चों, वो विभाजित होगी और क्या होगी, वर्तिकाग्र में पराग नलिका की वृद्धि के दौरान क्या करेगी, दो नर युग्मकों का निर्माण करेगी बच्चों। किसका निर्माण करेगी, दो नर युग्मकों का, ठीक है। कौन सी कोशिका बच्चों, जो जनन कोशिका है वो कोशिका विभाजन करेगी और निर्माण होगा दो नर युग्मकों का, ठीक है बच्चों। अब आगे देखो, जिन पादपों में पराग तीन कोशिकीय स्थिति में होते हैं, क्या बताया जा रहा है, ऊपर हमने दो कोशिकीय स्थिति की बात करी थी, अब जो बात आ रही है बच्चों वो किसकी आ रही है, वो बात आ रही है तीन कोशिकीय, ठीक है ना। तीन कोशिकीय जो पराग होगा उसमें क्या होगा, वहां पराग नलिका शुरुआत से दो नर युग्मकों को ले जाती है, ठीक है ना। शुरुआत से ही कितने युग्मकों को बच्चों? दो नर युग्मकों को लेके जाती है, ठीक है। तो आगे देखो क्या होता है। पराग नलिका अंडाशय में पहुंचने के पश्चात बीजांड द्वार के माध्यम से बीजांड में प्रवेश करती है। क्या बताया जा रहा है कि जो पराग नलिका है वो अंडाशय में पहुंचने के पश्चात क्या करेगी? वो बीजांड द्वार के माध्यम से, पढ़ा था ना अपन ने बीजांड द्वार की क्या होता है, अंडाशय के चारों तरफ क्या होते हैं बच्चों? अध्यावरण होते हैं, ठीक है ना। और ये जो अध्यावरण होते हैं उनमें एक जगह होती है जो बीजांड द्वार होता है, वहां पे क्या होता है बच्चों? अध्यावरण नहीं होते हैं, ठीक है ना। तो जो ये बीजांड द्वार के माध्यम से क्या होगी? बीजांड में प्रवेश कर लेगी, ठीक है बच्चों। और तत्पश्चात तंतुमय समुच्चय के माध्यम से एक सहायक कोशिका में प्रविष्ट करती है। क्या बताती है? उसके बाद में ये कहाँ पहुंच गई? बीजांड द्वार से कहाँ पहुंची? बीजांड में पहुंच गई। और बीजांड में पहुंचने के बाद में जो तंतुमय समुच्चय होता है ना बच्चों, उसकी कौन सी कोशिकाएं बच्चों? जो सहायक कोशिकाएं हैं उनके अंदर प्रवेश कर जाती है, ठीक है बच्चों। फिर देखो, यह सहायक कोशिका के बीजांड द्वारी हिस्से पर उपस्थित तंतु रूप समुच्चय पराग नलिका के प्रवेश की दिशा को निर्देशित करते हैं, ठीक है ना। जो नलिका है उसकी जो प्रवेश की दिशा होगी उसको कौन निश्चित करता है, ठीक है। तो देखो बच्चों डायग्राम में देखते हैं। तो बच्चों ये जो है आप देख रहे हो, ये जो डायग्राम है इसमें क्या दिखाया है, ये अंडाशय है, ठीक है। और इसमें कैसे नर युग्मक है वो उसके बीजांड तक पहुंचता है उसका डायग्राम है, ठीक है बच्चों। तो ये कौन सी कोशिका हो गई? ये सहायक कोशिका हो गई और तंतु रूप उपकरण हो गया, ठीक है। अब ये क्या होगा, ये जो नर युग्मक है, ठीक है, ये किसमें जाएगा बच्चों? ये जाएगा सहायक कोशिका में। पहले कहाँ जाएगा? बीजांड में, ठीक है। और बीजांड से फिर कहाँ जाएगा? बीजांड, ये हो गया बीजांड द्वार, ठीक है। और बीजांड द्वार के माध्यम से ये कहाँ जा रहा है बच्चों? बीजांड में जा रहा है। और बीजांड में पहुंचने के बाद ये कहाँ जाएगा बच्चों? सहायक कोशिकाओं में प्रवेश कर जाएगा, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, चलो। वर्तिकाग्र पर पराग अवस्थित होने से लेकर बीजांड में पराग नलिका में प्रविष्ट होने तक की सभी घटनाओं को पराग स्त्रीकेसर संकर्षण के नाम से संबोधित किया जाता है। क्या बताया जा रहा है बच्चों कि ये जो पराग स्त्रीकेसर संकर्षण है या फिर पराग स्त्रीकेसर पारस्परिक क्रिया है वो क्या होती है उसकी बता रहा है कि जो वर्तिकाग्र पर पराग है वो पहुंचता है पहले, ठीक है ना, आता है, गिरता है उसके ऊपर, उससे लेकर बीजांड में क्या पराग नलिका के प्रविष्ट होने तक, जो बीजांड में पराग नलिका में प्रविष्ट होने तक सभी घटनाओं, जो भी घटनाएं हो रही है, ठीक है ना, कि कौन कौन सी, कहां से लेकर वर्तिकाग्र पर क्या आया, परागकण आके गिरा, वहां से लेकर कैसे बीजांड में पराग नलिका है वो बीजांड में प्रवेश करती है, यहाँ तक कि जितनी भी घटनाएं आती हैं वो किसके अंदर आती हैं, वो क्या कहलाती हैं बच्चों, वो कहलाती हैं पराग स्त्रीकेसर संकर्षण।
ठीक है, चलो आगे देखो। जैसा कि पहले भी बताया गया है, पराग स्त्री केशर संकर्षण एवं गतिक प्रक्रम है जिसमें पराग पहचान के साथ पराग को प्रोन्नत या अवनत द्वारा अनुपालन की सम्मिलित है। क्या बताया जा रहा है कि ये जो स्त्री केशर संकर्षण है इसमें क्या होता है, ये गतिक प्रक्रिया है, ठीक है ना बच्चों, जिसमें क्या क्या पराग की पहचान कि परागकण है वो अपनी जाति का है कि नहीं है उससे लेकर और जो पराग नलिका बनती है उस तक सारी घटनाएं इसमें सम्मिलित की जाती हैं। ठीक है बच्चों, तो उसके बाद में बात आती है इस क्षेत्र के बारे में ज्ञान प्राप्त करने से पादप प्रजनकों को पराग स्त्री केशर संकर्षण के हेरफेर में यहाँ तक कि अयोग्य परागकण से अपेक्षित संकर प्राप्त करने में मदद प्राप्त होती है। ठीक है ना बच्चों, क्या बताया जा रहा है कि इस क्षेत्र के बारे में क्या ज्ञान प्राप्त करने के लिए कि जो पादप प्रजनक होते हैं ना उनको क्या जो पराग स्त्री केशर संकर्षण के जो हेरफेर होता है उसके बारे में तथा यहाँ तक कि जो अयोग्य परागकण है वो उसके द्वारा क्या जो अपेक्षित संकर है वो प्राप्त करने में मदद मिलती है। ठीक है बच्चों, तो फिर हम बात करते हैं एक प्रजनक भिन्न प्रजातियों के संकरण में तथा वाणिज्यिक रूप से सर्वोत्तम श्रेणी के अपेक्षित विशेषता वाले जनन संपाक में रुचि रखते हैं। ठीक है बच्चों, और कृत्रिम संकरीकरण फसल की उन्नति या प्रगतिशीलता कार्यक्रम के लिए एक प्रमुख उपागम है। क्या बताया जा रहा है कि जो कृत्रिम संकरीकरण फसल उन्नति है ना बच्चों, उसके लिए जो प्रगतिशील कार्यक्रम है वो उसका एक उपागम है, एक प्रमुख उपागम है। ठीक है बच्चों, तो अब बात आती है इस प्रकार के संकरण प्रयोगों हेतु यह सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है। क्या सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है बच्चों कि केवल अपेक्षित परागों का उपयोग परागण के लिए किया जाए तथा वर्तिकाग्र को संदूषित होने से बचाया जाए। क्या बताया जा रहा है कि क्या सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है बच्चों कि जो अपेक्षित पराग है, ठीक है ना, कि उसी जाति के पराग वहां तक पहुंचे, उसी जाति के पराग वर्तिकाग्र तक पहुंचे, ये सुनिश्चित करना चाहिए। ठीक है ना, वर्तिकाग्र को क्या संदूषित होने से बचाया जाना चाहिए कि वर्तिकाग्र पर दूसरी जाति के पराग आके गिर रहे हैं उससे बचाया जाना चाहिए। ठीक है बच्चों, और यह उपलब्धि केवल बोरावस्तर तकनीक, बैगिंग टेक्निक तथा विपुषण तकनीक द्वारा पाई जा सकती है। ठीक है ना, ये क्या बता रहा है कि ये जो उपलब्धि है कि जो वर्तिकाग्र है उसको बचाया जा सके किसी दूसरी जाति के परागण से, ठीक है, संदूषित होने से बचाया जा सके, उसके लिए कौन सी बच्चों, उसके लिए क्या बताया जा रहा है कि जो बैगिंग टेक्निक है, ठीक है, और दूसरी जो टेक्निक है उसकी क्या नाम है बच्चों, विपुषण तकनीक है। ठीक है ना, उसकी ये उसमें क्या करते हैं बच्चों, मदद करते हैं। ठीक है, और यदि कोई मादा जनक द्विलिंगी पुष्प धारण करता है, क्या बताया जा रहा है कि कोई मादा जनक है और वो क्या उसमें द्विलिंगी पुष्प है, ठीक है ना, तो पराग के प्रपुष्टन से पहले पुष्प कलिका से पराग कोश के निष्कासन हेतु एक जोड़ा चिमटी का इस्तेमाल आवश्यक होता है। क्या बताया जा रहा है कि अगर जो पुष्प है वो क्या है बच्चों, द्विलिंगी है, तो क्या होगा, जो पराग है वो क्या होगा, जो पराग है वो परागकोश से बाहर निकलेगा, उससे पहले ही जो पुष्प कलिका से परागकोश के निष्कासन हेतु एक जोड़ा चिमटी की आवश्यकता है, चिमटी से उसको क्या किया जा सकता है बच्चों, अलग किया जा सकता है। ठीक है बच्चों, फिर देखो इस चरण को विपोषण के रूप में संदर्भित किया जाता है। ठीक है, इस चरण को क्या कहा जाता है बच्चों, विपोषण कहा जाता है। ठीक है बच्चों, फिर देखो क्या बात आती है, विपोषित पुष्पों को उपयुक्त आकार की थैली से आवृत किया जाना चाहिए जो सामान्यतः बटर पेपर की बनी होती है। ठीक है, ये क्या बताया जा रहा है कि जो विपोषित पुष्प हो गए ना बच्चों, उनको उनको क्या होगा, एक उपयुक्त आकार की थैली से क्या किया जाना चाहिए, ढक दिया जाना चाहिए, जो कि सामान्यतः क्या कि वो जो थैली है वो किसकी बनी होती है बच्चों, वो बटर पेपर की बनी हुई होनी चाहिए। ठीक है बच्चों, फिर देखो ताकि इसके वर्तिकाग्र को क्या अवांछित परागों से बचाया जा सके और इस प्रक्रम को बैगिंग कहते हैं। ठीक है ना, क्या बताया जाता है, जो वर्तिकाग्र है वो क्या होगी, इससे क्या होगी, जो वर्तिकाग्र है वो अवांछित परागों से बची रह जाएगी, संदूषित होने से बच जाएगी। ठीक है, और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं बच्चों, इस प्रक्रिया को बैगिंग कहा जाता है। ठीक है बच्चों, तो फिर उसके बाद आता है जब बैगिंग पुष्प का वर्तिकाग्र सुग्राहिता को प्राप्त करता है तब नर अभिभावक से संग्रहित परागकोश के पराग को उस पर छिड़का जा सकता है। ठीक है, और उस पुष्प को पुनः आवृत करके उसमें फल विकसित होने के लिए छोड़ दिया जाता है। क्या बताया जा रहा है बच्चों कि ये जो बैगिंग कर दिया, मतलब उसको बैग से जो बटर पेपर है उसे बंद कर दिया, ढक दिया है, तो क्या होगा, जो पुष्प का वर्तिकाग्र क्या होगा बच्चों, पुष्प का वर्तिकाग्र जब विकसित होगा, जब परिपक्व होगा, या फिर ये कहें कि परागकण को ग्रहण करने के लिए तैयार रहेगा, तब क्या होगा, जो नर अभिभावक है उसको संग्रहित करके जो परागकोश से क्या बन रहे बच्चों, पराग है, वो उसके ऊपर छिड़क दिया जाता है। ठीक है ना, और छिड़कने के बाद उसको पुनः से बंद कर दिया जाता है और उसमें क्या बच्चों, फल विकसित होने के लिए छोड़ दिया जाता है। ठीक है बच्चों, फिर देखो यदि मादा जनक एकलिंगी पुष्प को पैदा करता है तो विपोषण की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है ना, विपोषण की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो पुष्प है वो क्या होगा बच्चों, एकलिंगी होगा तो। ठीक है बच्चों, फिर पुष्पों के खिलने से पूर्व ही उन्हें आवर्त कर दिया जाता है। ठीक है ना, क्या बताया जा रहा है कि पुष्प है उनको खिलने से पहले ही क्या कर दिया जाता है बच्चों, ढक दिया जाता है। जब वर्तिकाग्र सुग्राहा बन जाता है तब अपेक्षित पराग के उपयोग के द्वारा परागण को करके पुष्प के द्वारा आवर्त कर दिया जाता है, पुष्प को पुनः आवर्त कर दिया जाता है। क्या बताया जा रहा है कि जब क्या होगा, वर्तिकाग्र परिपक्व हो जाएगा, उसके ऊपर क्या कर दिया जाएगा बच्चों, पराग का उपयोग कर दिया जाएगा। ठीक है ना, जो अपेक्षित उसी जाति का जो पराग है उसको क्या कर दिया जाएगा, उपयोग में लेके क्या करें, जो परागण की क्रिया है उसके द्वारा क्या करेंगे, परागण वहां पे पहुंच गया। अब क्या होगा, उस पुष्प को क्या कर देंगे, पुनः से आवर्त कर दिया जाएगा। ठीक है बच्चों, तो अब ये हमने पढ़ लिया है। तो बच्चों आज की कक्षा में इतना ही, मिलते हैं अगली कक्षा में। धन्यवाद।